नमस्कार, quick India channel में आपका स्वागत है। aaj ke is video me ham आपको batane vale hain कि snapchat पे I need help वाले ऑप्शन में इस तरह का प्रॉब्लम क्यों आता है, आपको वहां पर वेब पेज नॉट अवेलेबल क्यों दिखाता है। और यहां पर आप जैसे ही यहां पर I need help पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से आपको प्रॉब्लम आने लगता है और इस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि इसको कट करना है और रिसेंट से हटा देना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन में मोबाइल के डिस्प्ले को ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है। डाउन करने के बाद आपको एक बार एरोप्लेन मोड को ऑन करना है और यहाँ से थोड़ा देर बाद इसको ऑफ कर देना है। उसके बाद यहाँ से नेटवर्क आने के बाद आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन है कि नहीं। अगर ऑन नहीं है तो यहाँ से ऑन कर लेना है, क्योंकि होता क्या है कि यह जो प्रॉब्लम है आपको आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं रहने के कारण होता है। कभी-कभी होता क्या है कि लोग अपना नेट ऑफ करके उसको ओपन करते हैं तो वहाँ पर वो ओपन नहीं हो पाता है या काम नहीं करता है या कुछ टेक्निकल बग आ जाता है, उसके कारण आपको I need help वाला जो ऑप्शन है वो ओपन नहीं होता है और वहाँ पर आपको वेब पेज नॉट अवेलेबल दिखाता है। तो इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि उसको ओपन करना है, उसको क्लिक करके देखना है कि वह काम कर रहा है कि नहीं। अगर इतना से आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है तो अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्या करना है कि snapchat सर्च करना है। सर्च करने के बाद अगर आपके फ़ोन में snapchat का अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है। अगर अपडेट नहीं आया हुआ है तो यहाँ से इसको कट करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन में snapchat पे थोड़ा देर उंगली दबा कर रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऊपर में आपको एक आई का ऑप्शन मिलेगा, ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद आपको नीचे में एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लियर कैश पे क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको मैनेज स्पेस नहीं करना है या आपको क्लियर डाटा नहीं करना है, नहीं तो आपका जो snapchat का अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा, तो फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। इतना करने के बाद आपको बैक करना है और यहाँ पर आपको एक डाटा यूजेज का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में डिसेबल मोबाइल डाटा और डिसेबल वाईफाई, यह जो दोनों ऑप्शन है आपके फ़ोन में ऑफ है कि नहीं। अगर ऑफ नहीं है तो यहाँ से आपको क्या करना है कि दोनों ऑप्शन को ऑफ कर लेना है और उसके बाद कट करना है, रिसेंट से सारी चीज़ को हटा देना है। उसके बाद अब आपको अपने फ़ोन में snapchat को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको प्रोफाइल आइकन का ऑप्शन मिलेगा, पर्सन का आइकन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर में आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक I need help का ऑप्शन मिल जाएगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर यह जो ऑप्शन है वह काम करने लगा है। अगर आपके फ़ोन में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा था तो उस प्रॉब्लम को आप इस तरह से ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।